हे दोस्तो आज मैं आपको बताऊंगा एक की रीजन क्यों कुछी लोग बहुत अमीर बन पाते हैं और क्यों जाधतर लोग गरीब या फिर मिडल क्रास रह जाते हैं रॉबर्ट नाम का एक लड़का था जिसके दो बाप थे अब आप कुछ गलत मत समझेए पहला उसका खुद का था पर दूसरा उसके दोस्त का बाप था जिसे वो अपना मू बोला बाप मानता था पहले वाले ने PhD की थी पर दूसरे ने कभी 8th भी पास नहीं की थी दोनों बहुती स्मार्ट और हार्ड वाकिंग थे पर दोनों की सोच बहुती अलग थी और दोनों रॉबर्ट को अलग-अलग बाते सिखाते थे पहला बाप बोलता था कि पैसा सारे फसाद की जड़ है पर दूसरा बोलता था कि पैसा ना होना सारे फसाद की जड़ है पहला रॉबर्ट को हमेशा महेंगी चीजों के बारे में सोचने से मना करता था और कहता था कि वो हमारी हैसियत के बाहर है दूसरा उसे कहता था कि वो सोचे और अलग-अलग रास्ते ढूंडे जिससे वो सारी महेंगी चीजे खरीच सके ये करने से उसका दिमाग तेज होगा और नए आइडियाज भी मिलेंगे पहला उसे कहता खूब मेहनत कर अच्छे से पढ़ लिख ताकि तुझे बड़ी कमपणी में नौकरी लगे और तू बड़ा इंसान बन पाए दूसरा कहता था तू खूब पढ़ मेहनत कर पर खुद की कमपणी खोल ताकि तू खूब सारी नौकरिया लोगों को दे पाए खुद करोडो कमाए जबकि उसका पहला बाप जिन्दगी बर गरीब रह गया सबसे इंपोर्टन बातों में से एक बात जो रॉबर्ट ने अपने अमीर बाप से सीखी वो थी जिसका मतलब है एसेट्स और लाइबिलिटीज के बीच का डिफरेंस जानना अब आप गौर से सुनिए ये नॉर्मल कॉमर्स में सिखाए गए मीनिंग से थोड़ा अलग है रॉबर्ट ने काफी इजी शब्दों में उसका मीनिंग बताया है जो कि कुछ ऐसा है एसेट्स कोई भी वो चीज होती है जो आपको पैसे बना के दे या फिर आपके जेब में पैसे डाले और लाइबिलिटीज वो चीजे होती है जो आपके जेब से पैसे ले ले या आपके पैसे खतम करे अमीर लोग इसी लिए अमीर होते हैं because वो अपने assets बनाते हैं जबकि middle class लोग बस liabilities पे खर्च करते हैं मिसाल के तोर पर रमेश और सुरेश नाम के दो दोस्त थे दोनों same position और same salary पे काम करते थे जब भी उन्हें salary मिलती रमेश अपनी salary से नए कपड़े, नए gadgets, नए फोन, बाइक या कार ऐसी चीज़े खरीदता था जो उसे अमीर जैसा feel कराती थी पर वो यह नहीं समझता था कि यह सारी चीज़े liabilities है जो उसके पैसे उससे ले रही है ना कि बस जब वो उने खरीदता है तब बलकि आगे भी maintenance पगेरा के लिए जिसकी value वक्त के साथ कम हो जाई और ना ही वो उससे आगे कुछ पैसो का profit देगी बट सुरेश ऐसा नहीं था, वो यह सारी चीज़े नहीं खरीदता था जब तक कि उसके लिए बहुत जरूरी ना हो वो चीज़ खरीदना वो पैसे जमा करता था और assets पे खर्च करता था जैसे के stocks, bonds, real estate अपनी खुद की skills बढने के लिए या कुछ सीखने के लिए जो उसे आगे और पैसे बना के दे दो साल बाद सुरेश करोड़ पती बन गया जबकि रमेश वैसे का वैसा अपनी कम salary को कोस्ता रह गया और कहता था कम salary उसके middle class होने का reason है एक गरीब इंसां का cash flow कुछ इस तरह होता है उसे पैसे मिलते हैं और फिर वो पैसे उसकी जरूरी खर्चों में खतम हो जाते हैं एक middle class का cash flow थोड़ा सा अलग होता है उसे पैसे मिलते हैं वो पैसे जरूरी खर्चों और liabilities में खतम कर देता है इसलिए middle class और गरीब में जादा फर्क नहीं है mostly middle class लोगों को लगता है उनका घर उनका asset है पर ऐसा नहीं है आपका घर आपको पैसे बना के नहीं देता unless आप उसको भाड़े पे दो जबके अमीर लोगों का cash flow ऐसा होता है उन्हें पैसे मिलते हैं वो उस पैसों से अपने assets बनाते हैं पहले और फिर उससे बने पैसों से खर्चा करते हैं इसलिए वो अमीर होते जाते हैं क्योंकि उनके income के source बढ़ते जाते हैं अगर आपको अमीर बनना है तो ये बात याद रखे अच्छे से इस बात से फर्क नहीं पड़ता कि आप कितना कमा रहे हैं बलकि आप उन पैसों को कैसे और कहां खर्च कर रहे हैं ये important है आपको consumer की सोच से बाहर आकर investor की सोच अपनानी पड़ेगी लोग complain करते हैं उनकी खराब condition का reason उनकी कम salary है और salary बढ़ेगी तो वो आराम से रहेंगे पर problem ये है कि income बढ़ने के बाद लोगों के खर्चे जादा बढ़ जाते हैं क्योंकि जादा पैसे जादा अच्छी चीज़े खरीदने पर मजबूर करता है जैसे के बहतर phone, car, घर जो के सब फिर से बस liabilities है जो आपको कभी अमीर बनने नहीं देगी ये बाते मैंने Robert Kiyosaki की book Rich Dad Poor Dad से पढ़ी है जो वो पहली book थी जिसने मेरी सोच चेंज की और बहतर बनाई अगर आपको ये बाते अच्छी रहें